राजस्तान कॉंग्रेस में फिर बने फूट के आसार असोग गेलोत के मंतरी असोग चांदना का करोली में हुआ जबरदस्त विरोध साचिन पाइलेट समर्तकों ने असोग चांदना गोबेक के नारे लगाए वही परिवेन मंतरी खाचिरी आवास का भी विरोध देखने को मिला वही दूसरी तरफ सबसे बड़ी खबार निकल कर आ रही है राजस्तान में विदान सबा में भूत प्रेत की कहानी एक बार फिर सक्रिय हो चुकी है वही सहाड़ा विदायक केलास तिरवेदी के निदन के बाद एक बार फिर वही कहराम राजस्तान विदान सबा में मचा हुआ है बताया जा रहा है कि वर्तमान विदान सबा में अभी तक 200 विदायक एक साथ नहीं बेट सके हैं और ऐसी ही दार्णा को एक बार फिर बल मिला है सहाड़ा विदाय की कोरोना से मोत के बाद क्योंकि वर्तमान विदानसबा में कभी भी ऐसा मोका देखने को नहीं मिला है जब 200 विदायक एक साथ विदानसबा पहुंचे वाई दूसरी तरह बताया जा रहा है कि वर्तमान विदानसबा में भूद प्रेत का साया भी विदायक लगातार उठा रहे हैं वाई दूसरी तरह बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है कि राजस्तान कॉंग्रेस में एक बार फिर नई सिरे से फूट का सामना करना पड़ सकता है करोली दोसा प्रबारी बनाए गए असोक चांदना का जबरदस्थ विरोध पाइलेट के गड़ में देखने को मिला वाई पाइलेट समर्थकों ने असोक चांदना गोबेक के नारे भी लगाए तो दूसरी तरह बताया जा रहा है कि असोक चांदना समाज के गद्दार है यानि कि जो व्यक्ति या विदायक जो समाज का नहीं हुआ वो दूसरों का क्या होगा ऐसे नारे करोली में देखने को मिले देखिए इस वीडियो में ग्राइस्तान का बच्चे बच्चे ने पाईलेक। प्रवाद निए तुम भिदर करें एक तो प्रवाद करें कि आपकी वजह से सचिन पालेट जी मुखमत नहीं पर पाई सब्सक्राइब कर सकते हैं तो पार्टी की सरकार गिराने में पार्टी गिराने के लिए वह अलग हुए हैं किया सर वह आपका साथ मांग रहे हैं दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो शेर और अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें धन्यवाद